तमाम मुद्दे पे हमारे साथ जुड़ गए हैं देवेंद्र प्रसाद राय जी से हम जुड़ने की कोशिश करेंगे, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वार्ड संख्या 24 में समस्याएं क्या कुछ है। अब तो चूंकि चुनाव का जो चिन्ह है वो भी अलॉटमेंट हो गया है, क्योंकि यहाँ पे आमने सामने की लड़ाई जो है देखी जा रही है, क्योंकि दो ही प्रत्याशी सीधे जो है फाइटिंग में है वार्ड संख्या 24 में। तमाम मुद्दे पे जुड़ेंगे और इनसे हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि चुनाव जीतने के बाद अगर ये चुनाव जीते हैं तो वार्ड के विकास के लिए क्या कुछ करेंगे। उसके बाद पूरे ग्राउंड रिपोर्टिंग महनार का दिखाएंगे, लेकिन सबसे पहले रुख करते हैं देवेंद्र प्रसाद राय जी का, क्योंकि पहले भी हमने इनका इंटरव्यू लिया था जिस वक्त चुनावी माहौल नहीं था। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है Nation tv Bihar पे सर आपका। अच्छा सर, चुनाव जो है लड़ रहे हैं, आ, कौन सा मुद्दा लेके आप लोग जनता के बीच जा रहे हैं, क्या कहेंगे?
वार्ड संख्या 24 में जो भी अधूरा कार्य एवं नली गली का निर्माण, प्रधानमंत्री आवास योजना आदि कार्यों का निष्पादन, पेंशन योजना, विधवा पेंशन, कबीर अंत्येष्टि का लाभ तथा बिहार सरकार के सात निश्चय योजना का लाभ आप सब सीधे पहुंचाने का कार्य करेंगे। शिक्षा क्षेत्र में भी स्कूल भवन निर्माण के लिए प्रयास किया जाएगा और भी सारी योजनाओं का लाभ आप जनता तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा।
अच्छा, एक चीज और है, कौन सा चुनाव चिन्ह आप लोगों को मिला है?
चुनाव चिन्ह ढोलक छाप मिला है,
क्रम संख्या कितना है?
जिसका क्रम संख्या दो है।
कितने प्रत्याशी हैं यहाँ?
दो प्रत्याशी हैं।
दो प्रत्याशी हैं। अच्छा, चुनाव जीतने के बाद जो है आपने कहा कि जितने भी सरकारी योजनाओं हैं, जो भी सरकारी योजनाएं हैं, लोगों तक जो है हम लोग पहुंचाने का प्रयास करेंगे। अभी अगर देखा जाए तो मौजूदा इस स्थिति में वार्ड संख्या 24 में क्या लोगों की समस्याएं हैं?
लोगों की समस्या, सबसे बड़ी समस्या है रास्ते का। जो भी रास्ता कच्चा रास्ता है, बरसात के दिनों में चलने में बहुत कठिनाई होती है। सबसे पहले रास्ता के लिए नली गली का निर्माण किया जाएगा और नल जल अधूरा योजना है उसका पूरा कराने का प्रयास करूंगा।
अच्छा, एक चीज़ और हम लोग देख रहे हैं कि जब वार्ड में विजिट करते हैं तो जहाँ जहाँ पोल लगे हुए हैं उस पर स्ट्रीट लाइट कहीं कहीं है, जहाँ है भी वो ख़राब है, तो चुनाव जीतने के बाद उस पर भी काम करेंगे।
हाँ, उस वो तो और ज़रूरी कार्य है। जो अंधेरा में पूरा वार्ड डूबा रहता है। पिछले संवेदक द्वारा जो कार्य किया गया, बहुत सा लाइट खराब हो गया है, उसका कोई व्यवस्था नहीं है। उसमें भी मैं चाहूँगा कि सब पोल पर लाइट का व्यवस्था सही ढंग से हो।
अच्छा, एक चीज़ और है शिक्षा के क्षेत्र में, चूँकि यहाँ पे आ, देखा जा रहा है कि आमूलचूल परिवर्तन जो है नहीं देखने को मिले हैं, जबकि सरकारी यहाँ पे स्कूल भी है, पढ़ाई सही से नहीं हो रहे हैं। लोगों का कहना था कि एजुकेशन यहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब स्थिति में है। चुनाव जीतने पर क्या आ, उस पर क्या कुछ काम करेंगे?
यहाँ पर एक प्राइमरी स्कूल है इसाकपुर विद्यालय नाम का स्वीकृत विद्यालय है, जहाँ दो यूनिट ही अभी पढ़ाई में टीचर हैं और एक कमरा में पाँच क्लास चलाया जाता है, जो बहुत कठिनाई से टीचर लोग बाहर बैठा के बच्चे लोगों को पढ़ाते हैं। मैं प्रयास करूँगा जो कम से कम दो तीन रूम सरकारी योजना से, विधायक मद से या ऊपर शिक्षा विभाग से मिलकर निधि का प्राप्त कर विद्यालय का निर्माण कम से कम दो रूम बनाने का प्रयास करूँगा।
आप तो चूँकि सरकारी पद पे थे, रिटायर कर गए, अब उम्र भी हो गई है, तो ऐसे में जनता के सेवा में थोड़ा सा आपको उम्र भी कहीं ना कहीं से एक मायने रखता है, कैसे काम करेंगे?
उम्र ज़्यादा होने से नहीं होता है, हौसला बुलंद रहने पर उम्र का कोई असर नहीं होता है। जनता की सेवा ही सबसे बड़ा मेरा कर्तव्य रहेगा। चौबीस के सभी मतदाताओं से अपील कर रहे हैं, सम्मानित मतदाताओं से अपील है कि 9 जून को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ढोलक छाप पर नीला बटन दबाकर अधिक से अधिक संख्या में मतदान करें।